नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज हमारी जनरल डिस्कशन रहेगी Study in Canada के ऊपर ही, क्योंकि बच्चे भी हमें कमेंट्स लिखते रहते हैं, पेरेंट्स भी हमें लिखते रहते हैं कि सर कोई अपडेट बताइए Canada के ऊपर क्या चल रही है। तो हम अपने चैनल के ऊपर डेली एक या दो वीडियोस डालते रहते हैं डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक के ऊपर, जो भी अपडेट्स रहती है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के ऊपर। और Crown Immigration कम से कम हंड्रेड कंट्रीज़ को डील कर रहा है और उन सब हंड्रेड कंट्रीज़ की हम इंफॉर्मेशन अपने चैनल के ऊपर डालते रहते हैं, जो कि आज की डेट में क्या सिचुएशंस हैं वहाँ के कंट्री के अंदर, चाहे वो student visa की है, चाहे वहाँ की परमानेंट रेजिडेंसीज़ की है, चाहे इन्वेस्टमेंट की है, चाहे वहाँ पे टूरिज़्म की है। तो आज जो हमारी डिस्कशन है वो Canada के ऊपर ही रहेगी। अभी कनेडियन गवर्नमेंट देखो कितनी अक्लमंद है, कितनी सियानी है, क्योंकि कोविड का इम्पैक्ट मतलब पूरे वर्ल्ड के ऊपर पड़ा हुआ है। आज की डेट में भी सिचुएशन तो माड़ी है। यहाँ पर भी देखिए स्कूल कॉलेज स्टिल बंद पड़े हुए हैं। अभी जो खुलते भी हैं तब कोविड के जब पेशेंट निकलते हैं तो फिर क्लोज़ कर देते हैं। तो फॉरेन कंट्रीज़ की आज की डेट में भी सिचुएशन वैसी है, चाहे वो यूके है, ऑस्ट्रेलिया ने, न्यूजीलैंड ने अभी तक बॉर्डर नहीं खोले हुए हैं, चाहे वो यूएसए है, तो शेंगन की भी बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर स्टिल अभी तक लॉकडाउन है, उन्होंने अभी तक अपने टूरिज़्म तो खोले नहीं है। तो बट बच्चे बड़े डेस्परेट हैं जो अभी तक पहुँचे नहीं ना वहाँ पर, वो इतने डेस्परेट हैं कि सर हम पहुँचे तो किस वे से वहाँ पर पहुँचे, हमारा साल वेस्ट हो गया, हमारा दो साल वेस्ट हो गया। इवन जो वहाँ पर बैठे हुए हैं वो फ़ोन करते सर हमें वापस बुला लो, यहाँ पर मतलब क्या बताएं कि इनपुट तो है नहीं, आउटपुट ही आउटपुट है, मतलब क्या पैसा तो आ नहीं रहा, क्योंकि वहाँ पर लिविंग एक्सपेंसेस वेरी इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा है, और खाने के लिए भी कुछ ना कुछ चाहिए, अकोमोडेशन बड़ी एक्सपेंसेस हैं। तो बच्चा तो ये एक्सपेक्टेशन लेकर चलता है कि जाते ही वहाँ पर पता नहीं जॉब मिलनी है। चलो अभी कनेडियन गवर्नमेंट देखो कितनी अक्लमंद निकली है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट इसका मतलब टूर एंड ट्रैवल इंडस्ट्रीज़ में है, होटल पे है, मतलब सब एक सेक्टर्स में पड़ा हुआ है, लेकिन इसमें ऊपर इतना इम्पैक्ट पड़ा पूछो ही मत। तो कनेडियन गवर्नमेंट ने अपनी होटल इंडस्ट्रीज़ को बचाने के लिए वहाँ पर ये प्लान लग, बना दिया है, जो मेरी अपनी प्रजम्पशंस हैं कि जो भी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स Canada के अंदर आएगा उससे उन्होंने कुछ होटल्स को इम्पैनल किया कनेडियन गवर्नमेंट ने, सी आई सी सी आई सी ने, कि बच्चे को आकर इन इम्पैनल होटल्स में अपना क्वारंटाइन तीन दिन के लिए रहेगा। तीन दिन के दो हज़ार कैनेडियन डॉलर ले रहे हैं। तीन चार लोकेशंस हैं, चार या पांच लोकेशंस हैं जहाँ पर बच्चे को उन एयरपोर्ट के ऊपर उनको एंट्री मिलेगी। तो देखो अपनी होटल इंडस्ट्री को बूस्ट करने के लिए सारी बर्डन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के ऊपर डाल दिया है। उनको मालूम है कि स्टूडेंट बड़े डेस्परेट है, उन्होंने तो आना ही आना है।
और Canada के नाम पे वो कहते हैं कि लोग लाखों रुपया खर्चते हैं, क्यों ना हम भी अभी इन स्टूडेंट से डायरेक्ट ही लेते हैं अपनी इंडस्ट्री को बचाने के लिए। अभी सिर्फ तीन नाइट्स के लिए 2000 कैनेडियन डॉलर हर एक इंटरनेशनल स्टूडेंट्स की एक बर्डन है, ये भी देना पड़ेगा। उसके बाद जो अनदर आपके ग्यारह दिन रहते हैं वो कहाँ पर रहना है, आपका क्या क्वारंटाइन प्लान है, वो भी आपको सबमिट कराना पड़ेगा, तब जाकर आपकी वहाँ पर एंट्री होगी। चलो लेट्स अभी आता है कि सर आज की डेट में जो पीपीआर की क्या प्रोग्रेस है, क्या ट्रेंड चल रहा है। और पीपीआर आज की डेट में धड़ाधड़ आ रहे हैं, जो पेंडिंग पड़े हुए थे, कोई मार्च, कोई अप्रैल, मई, जून, धड़ाधड़ वीज़े दे रहे हैं। उनको मालूम है कि इसके साथ दो दो हज़ार डॉलर भी आने हैं, हमारी होटल इंडस्ट्री ने भी बचना है, तो धड़ाधड़ वीज़े दीजिए। तो कुछ बच्चों के रिफ्यूज़ल्स भी आए हैं, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो अभी जो पीपीआर आए हैं मैक्सिमम उन्होंने उन बच्चों को दिए हैं जो बच्चे फ्रेशर्स थे, जो पहले प्रीवियसली रिफ्यूज़ नहीं थे, अप्रोप्रिएट मार्क्स थे और उनको उन्होंने पॉजिटिव रिजल्ट्स दिए हैं। पीपीआर मीन्स आपका वीज़ा आ गया है, सिर्फ आप आपने अपना पासपोर्ट सबमिट करवाना है स्टैंपिंग के लिए। तो एक तो ये ट्रेंड है। इसी तरीके से जो हमारा एक्सपीरियंस रहा है Canada से, अगर मैं पिछले तीन चार साल से student visa Canada को प्रमोट करता आ रहा हूँ, सबसे ज़्यादा जो वीज़ाज़ मिले हैं ये वाले सबसे ज़्यादा वीज़ाज़ मिले हैं पूरी हिस्ट्री अगर उठा के देखें तो Canada की स्टूडेंट वीज़ा के सबसे ज़्यादा कैनेडियन गवर्नमेंट ने अब वीज़े दिए हैं। उनको पता है कि रेवेन्यू यहाँ से जनरेट होना है, उनकी इकॉनमी तभी बच पाएगी। और बहुत ज़्यादा अनएम्प्लॉयड भी अनएम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट हुई है Canada के अंदर जब तक, क्योंकि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स नहीं जा रहे थे साल से, तो उसके कारण पीछे भी मैंने बताया था कि कम से कम दो या तीन लाख जो जॉब्स हैं वो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के ऊपर डिपेंड है वहाँ पे। तो ये देखिए, तो अभी दूसरा आता है कि इसमें कैसी प्रोफाइलें थी। इसमें उन्होंने जो तो फ्रेशर स्टूडेंट्स थे, वीक प्रोफाइल वालों के भी उन्होंने स्टूडेंट वीज़ाज़ दिए हैं, जिनके बच्चों के पचपन परसेंट थे, पचास परसेंट थे। इवन जिन बच्चों के किसी मॉड्यूल में 5.5 बैंड थे उनको भी वीज़ाज़ मिले हैं। जिन बच्चों ने पीटी के साथ अप्लाई किया था, आईएलटीएस तो है ही है, जहाँ अनदर इंग्लिश प्रोफिशिएंसी जैसे डुओलिंगो उनके साथ अप्लाई किया था उनको भी वीज़ाज़ मिले हैं। जो रिजेक्शंस आई हैं वो किन बच्चों की आई हैं? रिजेक्शन आई हैं उन बच्चों की जो प्रीवियसली रिफ्यूज थे, दो बार तीन बार उन्होंने दोबारा ट्राई किया था, उनकी रिजेक्शंस दोबारा देखने को मिली हैं, लेकिन उनमें वीज़ाज़ भी मिले हैं। तो दूसरा जो रिजेक्शंस आई हैं उन बच्चों की आई हैं जिन बच्चों का बहुत ज़्यादा स्टडी गैप था और जिन बच्चों ने मास्टर प्रोग्राम के लिए डाला था उनकी मेजोरिटी ऑफ रिजेक्शंस आई हैं। और उन रिजेक्शंस का कारण भी क्या रहा है, क्योंकि Crown Immigration अगर आप डालते हैं कि अपना refusal expert तो Crown Immigration वाले मिलते हैं, जब आप गूगल में डालें तो आपको, या YouTube में डालें तो उसको देखने के बाद जब बच्चों के मैं रिफ्यूज़ल पढ़ता हूँ उसमें मेजोरिटी ऑफ ऐसी भी रिजेक्शन आई है कि प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं थी। जिन बच्चों का स्टडी गैप ज़्यादा होता है वहाँ पे SOP motivation letter is very important और वो भी कंप्रहेंसिव चाहिए, उसके अंदर मतलब एंड एग्जैक्ट पॉइंट्स चाहिए कि आप किस तरीके से कवर कर सकते हैं, किस तरीके से अपने वीज़ा ऑफिसर को सेटिस्फाई करवा सकते हैं। क्योंकि मैंने पिछली वीडियो में डाला था कि आप अपना वीज़ा Administrative Review डाल के उनकी Federal Court में भी ले सकते हैं अगर आपकी प्रेजेंटेशन बढ़िया बढ़िया है और आपका एक अच्छी यूनिवर्सिटी में या अच्छे कॉलेज में एडमिशन हुआ है तो तब भी आप वीज़ा ले सकते हैं। क्योंकि मैंने पिछला अभी एक जजमेंट आई थी लेटेस्ट वहाँ की Federal Court की Canada की, तो जो बच्चा तीन बारी रिफ्यूज़ था जिसकी चालीस साल की एज थी उसको भी वीज़ा मिला है। वो रिव्यू भी मैंने पढ़ के भी बताई थी, अगर आप अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो मेरे चैनल को ब्राउज़ करके वो देख सकते हैं, उससे भी आपको बूस्ट मिल सकता है। इसी तरीके से जो रिफ्यूज़ल्स ये भी देखने को मिली है कि आपका मिसमैच ऑफ प्रोग्राम है, प्रीवियस स्टडी डिफरेंट टाइप की थी, जो फ्यूचर स्टडी है वो डिफरेंट टाइप की है, ये भी एक रीज़न रहा है। क्योंकि जब रिफ्यूज़ल्स आते हैं हम इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं तो डिमोरलाइज होने की बात प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका स्टिल भी Canada का वीज़ा रिफ्यूज्ड है, आप जेन्युइन स्टूडेंट है, आपकी अप्रोप्रिएट प्रोफाइल है, तो एक बार आप Crown Immigration का ओपिनियन ले सकते हैं। Crown Immigration आपको बेस्ट से बेस्ट ओपिनियन प्रोवाइड कर सकती है कि आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि we are also putting the administrative review in federal court जहाँ पे हमें अप्रोप्रिएट लगता है, लेकिन वहाँ पर दो दो साल डेढ़ डेढ़ साल लग जाता है रिजल्ट आने में। तो अगर आपने Canada का student visa अप्लाई करना है तो Crown Immigration के पास Canada के अंदर कम से कम सौ यूनिवर्सिटीज़ हैं और 120 से ज़्यादा कॉलेजेस हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिप्रेजेंट कर रही है। आपकी प्रोफाइल देखने के बाद मैं आपको बता सकता हूँ, आपका बजट देखने के बाद मैं आपको बता सकता हूँ कि आपको अपना केस कहाँ पर डालना चाहिए। तो इसमें मैं एक चीज़ और कवर कर दूँ, उनके भी रिजेक्शंस आई हैं जो बच्चों ने अप्रैल में केस डाले थे 2020 में, और जिन बच्चों ने एक एक साल ऑनलाइन अपनी क्लासेस कंप्लीट कर ली हुई है, साल की फ़ीस भी गई है, सिक्स मंथ सिक्स मंथ एक सेमेस्टर कर लिया, दो दो सेमेस्टर कर दिए हैं, अभी पास भी हो गए और अच्छे नंबर भी लिए, उनकी भी रिजेक्शंस दी हैं कैनेडियन एम्बेसी ने India के अंदर। तो उन बच्चों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। उन बच्चों को मैं सजेस्ट करता हूँ कि वो अपनी फ़ाइल दोबारा डालें, फिर रीअप्लाई करें और अपनी जो एसओपी है, अपना कवरिंग लेटर, उसके अंदर हर एक चीज़ को कवर करें कि आपने ऑनलाइन क्लासेस भी ले ली हुई हैं, आप तो पोस्ट स्टडी परमिट के लिए भी एलिजिबल हैं वहाँ पर, क्योंकि कैनेडियन गवर्नमेंट ने भी बताया कि आप ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं तो तब भी you are eligible for getting a post study permit, either आप इनशोर हैं या ऑफ शोर हैं। तो ऐसी चीज़ें उसके अंदर लिखें, अपने ट्रांसक्रिप्ट भी साथ में लगाएं।
जब आपने दोबारा री अप्लाई करना है तो मेजोरिटी ऑफ चांसेस है आपको दोबारा वीज़ा मिल सकता है। अगर फिर भी नहीं मिलता है, इन बच्चों को डेफिनेटली नॉक करना चाहिए Federal Court को या अपना Administrative Review डालना चाहिए, इवन उसके बाद भी अगर उनका रिफ्यूज़ आता है। तो Canada से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, चाहे आपने कोई Administrative Review डालनी है, आपका बैन लगा हुआ है, आपने अपना TRV apply, tourist visa apply करना है, चाहे आपने फैमिली रीयूनियन जिसको हम अप, कहते हैं Open Work Permit, वो अप्लाई करना है, तो Crown Immigration आपको एक अच्छी सी अपना ओपिनियन दे सकती है, आपका वीज़ा अप्लाई कर सकती है। तो Canada से रिलेटेड हमारे बहुत सारी वीडियो हमारे चैनल को, उसको भी ब्राउज़ करके देख सकते हैं। लास्ट यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.